नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 29 अगस्त 2022 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी चंद्रदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज सोमवार है, भाद्रपद मास शुक्ल पक्ष की आज द्वितीया तिथि है, जो सायंकाल तीन बजकर के बीस मिनट तक है और इसके पश्चात तृतीया है। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र रात्रि ग्यारह बजकर के चार मिनट तक है और इसके पश्चात हस्त नक्षत्र है। साध्य योग कौलवकरण है। बात हुई panchang की। चंद्रमा आज कन्या राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के चौंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के चौबीस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल प्रातः साढ़े सात बजे से नौ बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहुकाल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, आज दिव्य महाप्रयोग में एक दिव्य ज्ञानवर्धक जानकारी आपको देने वाला हूं। साथ ही साथ 3 सितंबर दिन शनिवार के मुहूर्त की भी हम चर्चा करेंगे। तो दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। राहु मेष में है, मंगल वृषभ में, शुक्र कर्क में है, सूर्य सिंह में, तो वहीं चंद्रमा बुध के साथ युति बनाकर कन्या राशि में संचरण कर रहे हैं। देव गुरु बृहस्पति की दृष्टि से दृष्ट। केतु तुला में, शनिदेव मकर राशि में वक्र अवस्था में और देव गुरु बृहस्पति मीन राशि में वक्र अवस्था में। यह है ग्रह स्थिति। तो आज गोचर कुंडली में चंद्रमा किस तरह से आपको प्रभावित करने वाले हैं सूर्य के नक्षत्र में रहकर। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज देखा जाए तो सप्ताह का पहला दिन होता है कार्यस्थल पर। किस तरह से आज का ये दिन आपके लिए व्यतीत होने वाला है, कौन सा वो कार्य है जिसे आज आपको करना है और कौन सा वो कार्य है जिसे करने से आज आपको बचना है और कौन सा वो उपाय है जिसे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं, इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं, उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है। यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले हम मुहूर्त की चर्चा करेंगे। 3 सितंबर दिन शनिवार, सूर्य षष्ठी व्रत, लोलार्क षष्ठी। प्रिय दर्शकों, ये लोलार्क षष्ठी व्रत तो मुख्यतः काशी में ही मनाया जाता है। काशी में भदैनी स्थित लोलार्क कुंड में संतति की कामना से किया जाने वाला ये व्रत। मैंने लोलार्क कुंड का दर्शन आपको पूर्व में अपने कार्यक्रम में कराया हुआ है। पिछले 2-3 वर्षों से महामारी के कारण ये कुंड बंद रहा और मैं समझता हूं कि पता नहीं कितने नौ दंपत्ति कहीं ना कहीं संतति सुख से वंचित रहे, क्योंकि इस कुंड में इस षष्ठी के दिन स्नान का उन्हें अवसर प्राप्त नहीं हुआ। अमोघ कुंड है, केवल ऐसे विख्यात नहीं, इसके प्रभाव आंखों देखे हैं। तो यदि आप भी संतति की कामना रखते हैं, पहले तो जानकारी हासिल कर लीजिएगा तभी आइएगा, क्योंकि बहुत दूर से लंबे इंतजार के बाद लोग तो आते हैं और फिर पिछले 3 वर्षों से ये स्नान बंद रहा है। तो जानकारी हासिल करके कि इस वर्ष मौका मिलता है या नहीं, तभी आप अपनी व्यवस्था करें और जरूर आकर के इस कुंड में स्नान करें यदि संतति की चाह है आपको। आज नीलम रत्न धारण का भी एक मुहूर्त मिल रहा है दस बजकर के बत्तीस मिनट से ग्यारह बजकर के बीस मिनट के बीच। इसके अलावा कोई मुहूर्त नहीं है। प्रिय दर्शकों, दिव्य महाप्रयोग में आज जो जानकारी लेकर के मैं उपस्थित हुआ हूं, ये केवल एक जानकारी है, इसको आप समझिए जरा। जन्म कुंडली अध्ययन जब हम करते हैं तो पुरुषों के काम वासना का विचार जब हमें कर, करना होता है कि मान लिया जाए कि किसी व्यक्ति की कामाशक्ति कैसी होगी, क्या वो बहुत कामुक प्रवृत्ति का होगा या कामुक प्रवृत्ति का नहीं होगा, इसका विचार हम कैसे करते हैं? इसके लिए हम जन्म कुंडली में पुरुष की कुंडली में शुक्र को देखते हैं। पुरुष की कुंडली में शुक्र बहुत बलवान हो, शुक्र के पास जितना अधिक बल होगा, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं कि ऐसा व्यक्ति बेहद कामुक प्रवृत्ति का होगा। शुक्र का बली होना यानी अंगूठे के नीचे के भाग का थोड़ा उभरा होना, और जितना ये बली होगा उतना ही व्यक्ति कामासक्त होगा। लेकिन कामासक्त होना समस्या नहीं, क्योंकि कामासक्त हर व्यक्ति हो सकता है। समस्या है कामाशक्ति का गलत राह पर जाना। अब वो कैसे होता है? तो वो होता है शुक्र पर पापग्रह की। अभी मेरी बात बाकी है, अभी आगे सुनिए आप। तो कामाशक्ति का जब शुक्र पर पापग्रह की दृष्टि पड़ती है, जैसे शनि की, जैसे शुक्र राहु के साथ युति में आ जाए, राहु से दृष्ट हो जाए, तो इससे विचार किया जाता है कि ऐसे जातक के अंदर कामासक्ति तो होगी लेकिन विकृत मानसिकता वाली कामासक्ति होगी। ये तो पुरुषों की बात हुई, और स्त्रियों में, स्त्रियों में ये विचार कैसे होगा? अगर किसी स्त्री की कुंडली हम देख रहे हों तो ये कैसे हम तय करें कि काम वासना की शक्ति मात्रा कितनी है? स्त्रियों में ये जानकारी मंगल से मिलता है। स्त्रियों के काम वासना का विचार पुरुषों से अलग मंगल से मिलता है। अर्थात पुरुष की कुंडली में शुक्र पीड़ित हो तो काम वासना विकृत होती है, और स्त्रियों में यदि मंगल पीड़ित हो तो काम वासना विकृत होती है। मंगल बली होना, मैंने अपने कार्यक्रम में कहा था कि मैंने देखा कि जितनी स्त्रियों की कुंडली में मंगल बहुत अधिक बली है, उनका कहीं ना कहीं अगर देखें आप तो मासिक धर्म से संबंधित परेशानियां उनके जीवन काल में मैं देख रहा हूं। लेकिन अगर मंगल पीड़ित हो जाए तो वो भटकाव का कारण बनता है। प्रिय दर्शकों, अब जरा सा आप अपने हमेशा ज्योतिषियों के मुंह से सुनते आ रहे होंगे कि किसी की कुंडली में शुक्र और मंगल की युति हो तो ऐसा जातक पथभ्रष्ट होता है, गलत मार्ग पर जाता है। अब आप समझें इस बात को कि मंगल स्त्रियों में और शुक्र पुरुषों में स्त्री की काम वासना का जो विचार होता है वो बाल्यकाल में बालिका के प्रथम रजोदर्शन से होता है। प्रथम रजोदर्शन से। इसके पीछे बड़ा अद्भुत विज्ञान जैसी बात है, विज्ञान कहिए या सामान्य तर्क है, लेकिन बड़ा अद्भुत है कि प्रथम रजोदर्शन जब उसको होता है तो यहीं से ये तय माना जाता है कि अब इसके अंदर ये भावना जागृत होगी। इससे पूर्व उस भावना की कोई चर्चा नहीं, उसके बाद ही प्रथम भावना। अब असल में देखें तो ये रजोदर्शन का जो संबंध है वो क्या अद्भुत ढंग से, रज शब्द का जो इस्तेमाल है वो कली से लिया गया है। कली अगर देखें तो कली के भीतर जो पराग हो, पराग को रज भी कहते हैं, तो उसी से ये रजोदर्शन शब्द जुड़ा हुआ है। संस्कृत में जो महिलाएं मासिक धर्म के दौरान हो, दौर में होती हैं, उन्हीं को, उनको पुष्पिणी कहा गया है। वो पांच दिन के जिस समय में होती हैं उनको पुष्पिणी कहा गया है। असल में कामदेव के पंच बाण का जो संबंध है महिलाओं के इन पांच दिनों से ही है। और इन सभी चीजों पर मंगल, स्त्रियों की तरफ से मंगल और पुरुषों की तरफ से शुक्र का संबंध है। अब ये दोनों ग्रह अगर देखें तो जन्म कुंडली में मकर में मंगल उच्च का होता है और शुक्र मीन में। अब इन दोनों का जल तत्व से, विशेषकर मीन को आप जानते हैं जल तत्व राशि, मकर का भी संबंध जल से, जल तत्व में काम वासना बहुत ज्यादा है, यानी काम का जन्म जल तत्व से है।
लक्ष्मी के पुत्र के रूप में काम को देखा गया है। वसंत पंचमी को शुक्र जबकि अपने उच्च राशि पर होते हैं, कामदेव के जन्म का ये समय माना गया है। जैसा मैंने कहा कि आज का एक जो विषय है केवल और केवल जानकारी है। अब जिनकी कुंडलियों में ये दोनों ही चीजें बली दिखाई पड़े, विशेष करके शुक्र और मंगल के बारे में आप हमेशा सुनते आ रहे हैं कि जिनकी कुंडली में दिखाई पड़े स्त्री हो या पुरुष, विशेषकर आपने कहा, मैंने भी अपने कार्यक्रमों में कई बार कहा, कई बार मैंने ये भी कहा कि इसका ये मतलब हम ऐसा नहीं मान सकते कि गलत मार्ग पर वो जाएगा। हाँ, ये युति गलत मार्ग पर जाने के लिए प्रेरित करती है, ये प्रेरित करती है। जैसे दोनों ही क्षमताओं का किसी के अंदर, किसी पुरुष के ही कुंडली को ले लीजिए जिसकी कुंडली में शुक्र और मंगल दोनों के दोनों अत्यंत बली हो, तब जितना बली शुक्र है उतना ही बली उसका मंगल है, तब तो एक तरह से वो निसंक, किसी से डरने वाला निःशंक हो जाएगा, उसको डर ही नहीं लगेगा। यानी आप सामान्य शब्दों में कह सकते हैं जो ये लाइन बोला गया है कामातुराणाम न भयम न लज्जा, उस पर वो हमेशा लागू हो जाती है। तो इसलिए भी कहा गया कि शुक्र और मंगल का संबंध जन्म कुंडली में बन रहा हो तो ऐसे जातक के पथ भ्रष्ट होने की संभावना बहुत ज्यादा होती है। याद रखिएगा, आज तक के कार्यक्रमों में आपने शुक्र सुना, स्त्रियों के बारे में बहुत कम लोग जानते होंगे कि स्त्रियों की कुंडली में काम वासना का विचार आज मूलतः ये भी ज्ञान देना था और रजोदर्शन से संबंधित बातें भी आपको बतानी थी। ये जानकारी है, ये ज्ञान है, इसमें और कुछ नहीं है, ज्ञान है। मंगल से विचार होता है। चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज षष्ठ में है। देखा जाए तो ये चंद्रमा सूर्य के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं, बुध के साथ युति बना करके और देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि से दृष्ट। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज सप्ताह का पहला दिन होगा कार्यक्षेत्र में, सो सकारात्मक संदेश मिल रहा है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। विशेष करके उच्चाधिकारियों का सहयोग विशेष रूप से आपको प्राप्त होगा। या यूं कहें कि जो आपसे खार खाए बैठे हुए आपके दुश्मन हैं वो भी कहीं ना कहीं आज शांत रहेंगे। बस आपको बड़ा सोच समझ करके निर्णय लेना है। दिन ठीक है आपका। व्यापारियों को व्यापार में आज सफलता मिलेगी। कोई निवेश करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं, बस ये ध्यान रखिएगा कि निवेश इस उद्देश्य से करना है कि आने वाले दिनों में उसका लाभ मिले। आज बहस की संभावना बहुत ज्यादा बनी हुई है गोचर कुंडली में, सो जरा सचेत रहिएगा। प्रेमियों के लिए दिन ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है, संबंध और मजबूत बनेगा। विद्यार्थियों के लिए जरूर कंफ्यूजन, कंफ्यूजन की स्थिति है, उहापोह भरा रहने वाला है दिन। क्या करें और क्या ना करें में ही अभी दिन व्यर्थ जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में नींद की कमी संभव है और थकान भी आज आपको महसूस, महसूस होगा। आज शाम को हल्का और सादा भोजन लीजिएगा। और आज हनुमान जी के मंदिर में जाकर के संभव हो तो हनुमान जी को लड्डू का भोग लगाइए। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश से आप बचें या करते हैं तो ये सोच के करें कि आने वाले दिनों में इसका लाभ मिले, कि लॉन्ग, शॉर्ट टर्म के लिए ना करिएगा।
विलंब से लाभ मिले इस विचार के साथ करिएगा। अगर वृषभ की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से पंचम में होना, सूर्य के नक्षत्र में आज आपके लिए भी उहापोह की स्थिति है। हालांकि एक बात आपको बता दूं, कहीं किसी से अपनी बात मनवानी है, जैसे नौकरी पेशा अगर आप हैं और बॉस से आप अपनी बात रखना चाहते हैं, वो वेतन वृद्धि के संदर्भ में हो या किसी और मामले में, प्राइवेट सेक्टर में ऐसा संभव है तो अपनी बात रखिए। नौकरी में बदलाव करवाना चाहते हैं तो अपनी बात रखिए। बड़े भाई बहन के साथ अगर रिश्ते में कोई परेशानी है और आप अपनी बात अभी तक नहीं रख पा रहे थे तो अपनी बात रखिए। कोई महत्वपूर्ण कागजात इत्यादि से संबंधित कोई कार्य है उसे आज आप अवश्य करिए। कहीं इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं, अवश्य जाइए, आपको सफलता प्राप्त होगी। व्यापारियों के लिए भी आज के दिन को मैं ठीक ठीक कहूंगा, निवेश सोच समझ करके करना है, लेकिन जो लोग कमीशन से जुड़ा काम करते हैं उनके लिए तो जबरदस्त रहने वाला है दिन। प्रेम संबंध में आज ठीक नहीं है दिन, कंफ्यूजन की स्थिति है, रिश्तों में परेशानी साफ साफ दिखाई पड़े, बड़ों की मदद लीजिए सुधार के लिए। और विद्यार्थियों के लिए भी कंफ्यूजन की स्थिति है, मन पढ़ाई से आज भटकेगा या यूं कहें कि मन पढ़ाई में कम ही लगेगा। वाहन चलाते समय सावधान रहिएगा और सिरदर्द की शिकायत है, माता के स्वास्थ्य का भी ख्याल रखिएगा। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर ब्राउन। निवेश ना करें या करते हैं तो बहुत जानकार की राय से ही। मिथुन के जातकों के लिए आज गृह कलह की संभावना मैं देख रहा हूं। या संभव है कि पिता के साथ तू तू मैं मैं या माता पिता के मध्य ही मतभेद हो जिससे गृह कलह उत्पन्न हो। आपके लिए बता देना चाहता हूं, सप्ताह का पहला दिन है कार्यस्थल पर, सो जो जितने भी आपके जरूरी काम है उनकी सूची बना लीजिए। व्यस्तता तो साफ साफ दिखाई पड़ रही है, परंतु लंबी यात्रा पर जाने से बचिए। और नौकरी कर रहे लोगों के लिए दिन सामान्यतः ठीक है, विशेषकर सरकारी नौकरी कर रहे लोगों के लिए दिन ठीक है, जरूरत पड़ने पर आपको मदद मिलेगी। व्यापारियों के लिए दिन सामान्य ठीक ठाक, पैसों के मामलों में कहीं भी आपसे लापरवाही नहीं होनी चाहिए, सोच समझ करके फैसला लीजिएगा, धोखा होने की प्रबल संभावना है। कोई भी डिसीजन बिना विचारे न लें। दाम्पत्य जीवन सामान्य रहने वाला है और हाँ, ये ध्यान रखिए कि दूसरों का गुस्सा जीवन साथी पर न निकले। प्रेमी के साथ आज अनबन की संभावना है, अनबन की स्थिति दिखाई पड़ रही है, सो अपना व्यवहार जरा शांत रखिए, सकारात्मक विचार बना करके रहिए। विद्यार्थियों को अच्छी सफलता मिलेगी, ठीक है दिन, पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य आज आपका बिगड़ सकता है, माता के स्वास्थ्य का भी ख्याल रखिएगा। जरूरतमंद को भोजन कराइए। लकी अंक पांच, लकी कलर आपके लिए आज ऑरेंज है, निवेश आप ना करें। कर्क के जातकों के लिए अद्भुत और बड़ा ही श्रेष्ठ है दिन, हर मामले में बहुत बढ़िया। तीसरे का चंद्रमा गोचर कुंडली में आपको आपके लिए हर तरह से शुभ है, चाहे वो छोटे भाई बहन के साथ संबंध में अगर कोई परेशानी हो तो वो दूर, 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 वो दूर हो जाएगी। जितने भी आपके जरूरी काम हैं वो पूर्ण होते दिखाई पड़ रहे हैं, तो वहीं ऑफिस में कोई नई जिम्मेदारी आपको मिलने वाली है। व्यापारी वर्ग के लिए भी आज का दिन मैं बहुत बढ़िया देख रहा हूं। कहीं कोई पुराना निवेश आपने कर रखा था उससे आज आपको फायदा मिलेगा। खर्च जरूर बढ़ने वाला है, लेकिन दिन हर तरह से अच्छा जाता दिखाई पड़ रहा है। कोई नया कार्य करने की सोच रहे हैं, करिए, आपको फायदा मिलेगा। बस किसी को धन उधार मत दीजिएगा। प्रेम संबंध में अगर कोई पुराना मसला है, उलझन थी, वो सुलझती दिखाई पड़ रही है। पहल अगर कोई करना चाहते हैं तो करिए, पहल करने के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। पढ़ाई में आज आपका मन लगेगा अगर आप विद्यार्थी हैं, और कंफ्यूजन थी अगर शिक्षा से संबंधित कोई भी तो वो दूर होगी। यानी कुल मिलाकर के दिन बहुत बेहतर है, इस दिन का आपको लाभ उठाना चाहिए। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो स्वास्थ्य में वैसे कोई विशेष परेशानी नहीं है। भगवान श्री हरि विष्णु का आज ध्यान करिए, उनको तुलसी पत्र अर्पित करिए। लकी अंक आठ, लकी कलर आपके लिए सफेद है, निवेश आप करें। सिंह के जातकों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। धन लाभ की स्थिति है, धन संचयन की स्थिति और पैतृक संपत्ति के संबंध में अगर कोई विवाद या कोई परेशानी थी तो वो दूर होगी। कार्यस्थल पर भी देखा जाए तो दिन आपके पक्ष में दिखाई पड़ रहा है। समझ लीजिए कि आपके लिए मनचाहा हालात उत्पन्न होता दिखाई पड़ रहा है, उत्पन्न होगा। सभी काम आपके बनते दिखाई पड़ रहे हैं, रुके हुए काम आज आपके बनते दिखाई पड़ रहे हैं। व्यापारियों को व्यापार में फायदा मिलेगा, कहीं कहीं पैसा फंसा हुआ था वो वापस आपका आता दिखाई पड़ रहा है। नौकरी, परिवार, व्यापार, हर मामले में आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। परंतु इस बात को ध्यान में रखिएगा कि अपनी कोई मन की बात है, जो कोई गुप्त बात, हर किसी से शेयर मत करिएगा। प्रेम संबंध के लिए आज के दिन को अच्छा कहा जाएगा। प्रेमी के साथ कहीं घूमने जा सकते हैं, मूवी देखने की आपकी इच्छा है तो जा सकते हैं। और विद्यार्थियों को, विशेषकर जो प्रतियोगी परीक्षा वाले विद्यार्थी हैं, कोशिश से पीछे नहीं हटनी चाहिए, सफलता प्रदायक है दिन। स्वास्थ्य के मामले में भी आज राहत मिलेगी। घुटनों और जोड़ों में दर्द से अगर परेशान थे तो राहत मिलेगी। कौवे को रोटी और गुड़ खाने के लिए दीजिए, यानी रोटी पर ही गुड़ मसल करके डाल दीजिएगा, वही कौवे को दे दीजिए। लकी अंक पांच, लकी कलर आपके लिए आज हरा है, निवेश आप करें। कन्या के जातकों को अपनी क्षमता का पहले ध्यान रखना चाहिए। अपनी क्षमताओं को समझते हुए ही अपने कार्य का चुनाव करना चाहिए। वैसे तो एक बात तय देख समझिए कि आप जहां भी रहेंगे, जिस फील्ड में रह करके काम करेंगे, आपका प्रदर्शन बहुत जबरदस्त होने वाला है। आपके प्रदर्शन से सभी प्रभावित होंगे, हर क्षेत्र में सफलता दिखाई पड़ रही है। अचानक कोई बड़ा फायदा आपको मिलने वाला है। तो वहीं कार्यस्थल पर भी देखें तो आप आकर्षण का केंद्र बने रहेंगे। आज का दिन आनंद के साथ ही बीतेगा। व्यापारियों को व्यापार में धनलाभ होने वाला है, एक्स्ट्रा धनलाभ की संभावना। बस इतना ध्यान रखिए कि दूसरों की बातों में नहीं आना है, दूसरों के कार्य में दखल नहीं देना, सुनी सुनाई बात पर विचार नहीं करना। प्रेम संबंध में जरूर उतार चढ़ाव की स्थिति दिखाई पड़ रही, तो यहां पर जरा सचेत रहिए। दूसरों की बात में आएंगे तो प्रेम संबंध में भी आज परेशानी आएगी। अगर जीवन साथी के साथ भी संबंध में कोई परेशानी है तो जीवन साथी से बातचीत करके उसे दूर करिए। फिर दोहरा देता हूं, दूसरों की बात में नहीं आना। विद्यार्थी या जरूर थोड़ा प्रेशर महसूस करेंगे, कंफ्यूजन की भी स्थिति आपके लिए है। सिर्फ काम, सिर्फ काम की बात पर ध्यान दीजिए, मन पढ़ाई में लगाने का प्रयत्न करिए। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो जीवन साथी के ही स्वास्थ्य का आपको ख्याल रखना है। गणेश जी के मंदिर में जाइए, गणेश जी को आज दूर्वा अर्पित करिए। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज पीला है, निवेश कर सकते हैं। तुला के जातकों की बात करूं तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज बारहवें में संचरण करना। किसी भी मामले में सबसे पहले तो आज आपको शांत रहने का प्रयत्न करना है, बहुत विचार करके और सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ना है। दिन ठीक नहीं है, कोई गैर कानूनी काम मत करिएगा। गैर कानूनी काम करने वाले लोगों के साथ भी मत जाइएगा, क्योंकि करेगा कोई और, भरेंगे आप। कोशिश कम नहीं होने देनी, लेकिन आज हर मामले में सफलता मिल जाए ये जरूरी नहीं है। कार्यस्थल पर किसी को नीचा दिखाने की कोशिश मत करिए। अगर आज आपकी राय से कोई सहमत नहीं हो रहा तो आप परिस्थितियों के हिसाब से ऐसा मान लें कि आज का दिन चाहता ही है कि आप झुक कर चलें।
व्यापारी वर्ग, नौकरी पेशा, सबको मैं कहना चाहता हूं सचेत रहिए, यात्रा ना करें, यात्रा ठीक नहीं है। और पूर्व से चला रहा कोई विवाद, कोई परेशानी, वो और ज्यादा आज बढ़ सकती है। कोई बड़ा कार्य प्रारंभ करने की सोच रहे तो मत करें। प्रेमियों के लिए दिन सामान्य दिखाई पड़ रहा है, बहुत अच्छा नहीं है। प्रेमी से मुलाकात के दौरान तू तू मैं में मतभेद की स्थिति है। और विद्यार्थियों की बात करूं तो आज आप थोड़े परेशान रहेंगे, पढ़ाई में मन कम लगेगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में परेशानी है, नींद की कमी, आलस्य, थकान की स्थिति बनी रहेगी। आज गाय को रोटी खिलाइए। लकी अंक तीन, लकी कलर आपके लिए आज पीला। निवेश आप ना करें। वृश्चिक के जातकों के लिए दिन बहुत ही बढ़िया है। गोचर में लाभ का चंद्रमा जो कि सूर्य के नक्षत्र में संचरण कर रहा है, हर तरह से आपके लिए श्रेष्ठ स्थिति बना करके रखा हुआ है। पूर्वानुमान आपका पूरी तरह से सही होने वाला है। दिन हर तरह से शुभ दिखाई पड़ रहा है, आपके लिए फायदा देने वाला। समय आपके पक्ष में है, मन आज आपका प्रसन्न रहेगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए भी दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा और व्यापारियों के लिए तो दिन अत्यंत श्रेष्ठ है ही। बस बिना सोचे समझे बोलने से आपको बचना है। जीवन साथी का सम्मान करिए, जीवन साथी से विवाद मत करिए। प्रेम संबंध के लिए भी आज के दिन को बहुत बढ़िया कहा जाएगा और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अत्यंत श्रेष्ठ। बस मेहनत से पीछे मत हटिए, जितना हो सके अधिक से अधिक प्रयत्न करिए। हर क्षेत्र के विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया। और कंफ्यूजन की स्थिति है तो अपने मित्र से या जो आपके सीनियर हैं या शिक्षक, उनसे मदद लीजिए। स्वास्थ्य में मामूली उतार चढ़ाव की भी स्थिति है तो अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। स्वास्थ्य को लेकर के थोड़े परेशान हो सकते हैं और आज शिव मंदिर में जाकर के भोलेनाथ पर बिल्वपत्र अर्पित करिए। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। निवेश अवश्य करिए। धनु के जातकों के लिए भी दिन अत्यंत शुभ रहने वाला है। विशेषकर अगर कोई सामाजिक कार्यक्रम है जिसका आप हिस्सा बनने वाले हैं या अपनी योजना बना रखी है, दिन बहुत बढ़िया। किसी पुराने मित्र से मुलाकात करनी है, दिन बहुत बढ़िया। पिता से सहयोग मिलेगा, आपके थोड़े प्रयास ही आपको सफल बनाएंगे। कार्यस्थल पर भी दिन बहुत बढ़िया है। काम की अधिकता जरूर रहेगी लेकिन दिन शुभ है क्योंकि सहयोग मिलेगा और शुभ रहने के कारण ही आपको सफलता मिलेगी। कोई शुभ समाचार मिलने वाला है। करियर के प्रति अगर आप सजग हैं, सावधान हैं, तो समझ लीजिए करियर में ग्रोथ बहुत अच्छा दिखाई पड़ रहा है। व्यापारियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। व्यापार की के क्षेत्र में देखें तो लाभ की स्थिति बनी हुई है। कोई नया वाहन खरीदने का मन बना रहे हैं, खरीद सकते हैं, परंतु आज कोई भी फैसला जल्दबाजी में करने की जगह खूब अच्छे से विचार करके, मंथन करके और तब आप फैसला लेते हैं तो आपको केवल और केवल लाभ मिलेगा। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्यतः ठीक है। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं, कोई नया कोर्स इत्यादि शुरू करने की सोच रहे हैं, अवश्य करिए। जो लोग ब्लड प्रेशर के मरीज हैं उन्हें राहत मिलने वाली है, यानी कुल मिलाकर के दिन हर तरह से बहुत बढ़िया। आज हनुमान जी के मंदिर में जाइए, उनकी प्रदक्षिणा करिए। तीन, लकी अंक आठ, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश भी आप करिए। और मकर के जातकों को भी भाग्य का साथ मिलेगा, परंतु पिता की कही बात को मानिए।
पिता से विवाद मत करिए, भाग्य आपके साथ होगा, दिन आपका शुभ होगा। आज जिससे भी मिलेंगे समझ लीजिए उस पर आपके मिलने का प्रभाव पड़ेगा। जहां काम न होने की उम्मीद थी वो काम भी बनेगा। धनागमन की भी संभावना है, काम बनता दिखाई पड़ रहा है। माता पिता, भाई बहन, हर किसी से आपको सहयोग मिलेगा। नौकरी पेशा, व्यापारी वर्ग दोनों के लिए आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कह रहा हूं। जहां जीवन साथी से धन संबंधी आपको सहयोग मिलेगा, वहीं अगर आपने वाणी पर नियंत्रण रखा तो अपने शत्रुओं को भी अपने अधीन कर लेंगे। प्रेम संबंध में जरा सावधानी रखने की आवश्यकता है, क्योंकि आज प्रेमी का, पार्टनर का मूड कब बदल जाए कुछ कह नहीं सकते। पार्टनर का मिजाज आज कुछ ठीक दिखाई नहीं पड़ रहा है। और विद्यार्थियों की बात करूं तो सफलता आपको मिलेगी। हर तरह के क्षेत्र के विद्यार्थियों के लिए सफलता प्रदायक है दिन। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य के मामले में थोड़ी परेशानी है, मन अशांत रह सकता है। आज जरूरतमंद की मदद करिए और कुछ धन दान दीजिए। लकी अंक दो, लकी कलर स्काई ब्लू है। निवेश भी आप करें। पर कुंभ के जातकों के लिए आज, आज का दिन बहुत अच्छा नहीं है। व्यवहार जरा सोच समझ करके करना होगा। बहुत जरूरत हो तभी किसी से मदद मांगिए। आज का दिन आपको मदद दिलाने वाला नहीं है, वरन मदद के नाम पर आपको एक सहना ही पड़ जाएगा कि सामने वाला अगर मदद से के लिए मना कर दे तो आपको बड़ा दुख होगा। मित्र की सलाह लीजिए, सलाह लेने में संकोच मत करिए, मदद मत मांगिए, पर सलाह ले लीजिए। किसी के पास ज्ञान है तो ज्ञान लीजिए। कार्यस्थल पर अगर देखा जाए तो आपका प्रभाव मैं सकारात्मक देख रहा हूं, पर किसी को धन उधार मत दीजिएगा। हाँ, आपके लिए अगर ऐसा मौका आता है कि आप किसी की मदद कर सकें, करिए। व्यापारियों के लिए दिन सामान्यतया ठीक ही है, बहुत अच्छा नहीं कहूंगा। व्यापार में लाभ की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, बस शांति से दिन निकल जाए यही बहुत अच्छा है। कोई नया व्यापार शुरू मत करिए, नए व्यापार की रूपरेखा तैयार कर सकते हैं। किसी को धन उधार मत दीजिए, धन लेने के लिए भी आज का दिन ठीक नहीं है। धन दिया तो धन हानि होगी। और वैवाहिक जीवन में भी कुछ बहुत अच्छा तो नहीं दिखाई पड़ रहा, पर फिर भी कहूंगा जीवन साथी की कही बात को मानिए, जीवन साथी की भावनाओं की कदर करिए। विद्यार्थियों की बात करूं तो आज थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। आज शिक्षा के दृष्टिकोण से दिन बहुत अच्छा नहीं है। लाल पुष्प की माला मां भगवती जगदम्बा को अर्पित करिए। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है। निवेश आप ना करें। मीन के जातकों के लिए दिन बहुत बढ़िया है, बस एक ही मामले में परेशानी है, वो है जीवन साथी का स्वास्थ्य। अगर जीवन साथी के जोड़ों में दर्द की शिकायत है तो परेशानी रहेगी या बढ़ सकती है, पर बाकी मामलों में दिन बहुत बढ़िया है। नई योजनाएं बनेंगी। धन के दृष्टिकोण से दिन बड़ा फायदा देने वाला है। नौकरी में अगर तनाव की स्थिति थी तो वो तनाव दूर होगी। अपने लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करके आगे बढ़िए। रुका हुआ पैसा आपको वापस मिल सकता है। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो व्यापार में आज लाभ मिलेगा। पूर्व से चली आ रही कोई समस्या थी उसका आज आपको समाधान मिलने वाला है। और किसी से विवाद हो गया है तो विवाद में ज़्यादा पड़ने की आवश्यकता नहीं, विवाद से दूर रहने का प्रयत्न करिए। दाम्पत्य जीवन पूरी तरह से आपका सुखमय रहने वाला है। पूर्व से चली आ रही कोई परेशानी या गलतफहमी उत्पन्न हो गई थी वो दूर हो सकती है। प्रेम संबंध के को ठीक करने का आपको प्रयत्न करना चाहिए। अगर कोई खटास है तो उसे आज दूर करने का आज ही प्रयत्न करिए। और विद्यार्थियों की बात करूँ तो पढ़ाई पढ़ाई लिखाई में जितना हो सके मन लगाइए, सफलता आपको अवश्य प्राप्त होगी। स्वास्थ्य के मामले में आपके जीवन साथी के स्वास्थ्य का ख्याल रखना है, बाकी कहीं कोई दिक्कत नहीं। आज गणेश जी की आरती कपूर से, लकी अंक तीन, लकी कलर पर्पल, निवेश आप अवश्य करिए। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।